अलवर के एनिवी थाना पुलीस ने सोने की नकली इट का जहांसा दे कर 24,000 नगद और आईफोन ठगी करने के आरोप में 25 वर्षे बदमाश को ग्रिफतार किया है पुलीस ने इस मामले में इकबाल खान को ग्रिफतार किया है अनिवी थाना के सायक उपने रिक्षे रामपाल ने बदाया कि वरुन कुमार सिना निवासी बस्ती उत्तरपरदेश ने रिपोर्ट दर्ज कराई कि उसे एक व्यक्ति का फोन आया और उसने सस्ते दामों पर सोने की इट बेचने की बात कही और उसे अलवर बुलाया जहां आरोपियों ने उसे सोने की इट का सोदा दो लाग रुपे में तै कर उसे जहांसा दे कर 24,000 रुपे से एक आईफोन लेकर फरार हो गए पुलिस ने मामलत दर्ज कर जाच शुरू कर दी है और मुक्विक की सूचना पर बदमाश एकबाल पोतर फजरु खान निवासी शिव कलोनी को गिरफतार भी कर लिया गया पुलिस ने बता है कि बदमाश से पूश्टा जारी है और इसे और भी अन्य वार्दात खुलने का संदे है नकली सोने की दिखाकर चोवी सजार अबेर मुबाइल ले लिया उसके साथ दोकरणी की इसने इसको बदबदार किया और में आले में पेस्के अजाए यह पहुंग करके बुलाते लोगों को और नकली सोने असी नकली इसको असली इत वदाकर पैसे अर्थे कि अर्था चल यह सकतु जारी